हेलो एवरीवन वेल्कम बेक टू माल चैनल डाइलिसिस पैशन ममता दोस्तों आप सब कैसे हैं मैं आशा करती हूँ कि आप सब भी बहुत स्वत्थ होंगे और मस्त होंगे दोस्तों कल मेरा डाइलिसिस है और देखिए मेरा फेस पर थोड़ी से स्वैलिंग बरती जा रही है पर फिर भी मैं आज ब्लॉफ बना रही हूँ क्योंकि अभी मैं घर का काम मैंने शुरू कर दिया है पूचा कर ली है और अब मैं सोच रही हूँ के पराठे बना लूँ तो मैं आटा उसन रही हूँ और आज मेरे को मेति के लड़ू बनाने है तो मेरी मम्मी ने मेति के अब बोलेंगे इतना सारा आटा के उसन लिया तो मैंने यह आटा शाम तक का उसन लिया क्योंकि अभी ठंड पढ़ना लगी है तो ठंड की और शाम तक काम भाजाता है गर्मी में मैं दोनों टाइम का ने उसनती हूँ पर में मैं अ और दाल रखी हूए है राच को ज्यादा दाल बज गई थी तो मैं सोच रहें हुंगे अचार ऊचाल झाएक धाल लोग यह पराठी हमारी बना देते तो मेरे टूर आपिसल्ग लुट स्टशाग स्टुुट समय वड़ समय यह राजमा मैंने शाम के लिए गला के रग दिया है उस्वाम को में सब्जी और चावल बनाओंगी और रोटी बना लूंगी और अभी तो में तर पाराठे ही बनाओंगी और अभी जब कोचिण से आगा तब सुची ता भी बना दूंगी गरम अभी भी खालेगा बाबू ख मेथी दाने का मैंने पाउडर बना लिया है मिक्सर में पीस के और अब मैं इसमें दो कप डूट डाल दूँगी इसको सोग करने के लिए यह मेथी दाने को मैंने मिक्सर में पीस के पाउडर बना लिया था और उस पाउडर को दूद में रात में सोग करके रख दिया था तो यह ओवर नाइट दूद में रहा जिससे इसका कड़ावन कम हो जाए अब मैंने आधा किलो गुर ले लिया है उसको मैं बारिक कर लूँगी अब एक कड़ाई लिये मैंने उसमें मैं सो ग्राम नारिल का बूरा लूँगी और उसको हलका रोस्ट करूँगी अब उसी कड़ाई में मैं थोड़ा देशी घी ले लूँगी जिसमें मैं ड्राइफूर्ट्स फ्राइ करूँगी अब मेरे पास थोड़े मखाने रखे थे तो मैंने वो मखाने फ्राइ कर लिये हैं थोड़े से मेरे पास काजू रखे थे उनको भी मैं इसी घी में फ्राइ कर लूँगी आप कोई से भी ड्राइफ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेवल हो जो आप यूज़ करना चाहते हो मेरे पास जो रखेते हैं मैंने उसी कौप्यों कर लिए अब उसी कड़ाई में थोड़ा की कम करके एक कप आटा डालूँगी और उसको धीमी धीमी आच में अच्छा सेख लूँगी और आटा जब अत्कच्रा सिख जाएगा तब उसी में आदा कब बेसन डालूँगी और उसको भी धीमी धीमी आज में उसी के साथ सेख लोंगी ऐसा करने से मेथी दाने के लड़ू का कड़ापन कम हो जाता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है मुझे घी कम लग रहा है तो अपर से थोड़ा सा घी हो डाल रही हूँ आप अपने हिसाब से देख लिजिएगा अब एक बरतन में में उस सिखे हुए आटे और बेसन को निकाल दूँगी जिसमें मैंने ड्राइफरूट्स भी निकाल दिये हैं अब उसी कड़ाई को अपयोग में फिर से करोगी अब वो जो फ्राइ किये हुए ड्राइफरूट्स दर दर अपीस लूँगी और अब उसी कड़ाई में मैंने मेथी दाने जो दूद में गले हुए थे रात भर के उनको निकाल लिया है और घी डालके उसको सेक रही हूँ को वरको बदी बदी आच में सेक ना है जब तक जब तक उनका कच्चापन खत्म ना हो जाए तब तक मैं उनको सेकती रहूँगी अब मेथी दाने का कलर थोड़ा चेंज हो गया है और उसमें सोंदी सोंदी से खुश्वू भी आने लगी है इस स्टेज पर मैं गेस का फ्लेम बन कर दूँगी और ये ड्राइ फ्रूट्स जो मैंने फ्राइ करे थे इनको भी दरदरा पीस लिया है इस तरीके से अब एक दिन पहले मैंने जले भी बनाई थी तो उसकी थोड़ी सी चाशनी बच गई थी उसी चाशनी में ये थोड़ा सा गो डाल रही हूँ आप ऐसा ना करें वो तो मेरे घर में जो चीजें रखी थी मैंने उसका यूस कर लिया आप गुड़ की ही चाशनी बनाए क्योंकि ठंड में मेथी दाने के लड़ू गुड़ के बने हुए ही फायदा करते हैं मगर थोड़ी सी चاشनी रखी थी तो मैंने उसका यूस कर लिया, और अब देखिए मैं इसमै चाशनी बना रही हूँ कडाई मे अब जो मेथि दाना हमने सेखा था, उसको मैने थोड़ी देर के लिए ढग के रख दिया था, अब एक तरब उपर कड़ाई में चाशनी बना रही हूँ और नीचे कड़ाई में उनको अच्छी तरीके से मिला रही हूँ मेथी धाने के पाउडर को अब मेरे पास किसमिस रखी थी वो भी डाल रही हूँ उसको मैंने फ्राई नहीं करा था और यह ड्राई फ्रूट्स जो मैंने मिक्सर में पीस लेते हैं उन्हें भी डाल दूंगी और यह कोकोनेट पाउडर जो हमने सबसे पहले सेका था उसको मैं मिला लूँगी और यह आटा और बैसन को जो हमने घी में सेका था इसको भी मैं इसी मेथी धाने के पाउडर में मिला लूँगी अब इनको अच्छी तरीके से मिला लूँगे अब यह चाशनी देखे बन रही है गुड अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए उतना ही काफी है गठी चाशनी ना हो वेशा ही बनाना है यह मेथी के दाने के लड़ू इस तरीके से बनने चाहिए कि कोई बुजर्ग भी इसे खा ले आसानी से अब इस मेथी दाने के लड़ू में में चीज है मिल्क पाउडर मैं दो कप मिल्क पाउडर डाल रही हूं जिससे इसके स्वाद में भी बहुत ज्यादा जाएगा इनकी बहुत टेस्टी लगेगा और इसका कड़ापन भी बहुत कमा जाएगा तो आप जब भी मेथी के इसमें डलनी ही चाहिए वह है इलाइची पाउडर तो इसमें मैंने दो तीन चुटकी इलाइची पाउडर डाल दिया है आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं और अब आये चाशनी की बारी अब मैं इस पूरे मिक्सचर में चाशनी डाल दूंगी चाशनी डालने के बाद इसको बहुत अच्छी तरीके से मिला लूंगी चाशनी को इतनी अच्छी तरीके से मिलाना है कि सारे मिश्रन में चाशनी अच्छी तरीके से मिल जाए मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी जाशनी या तो गीली हो गई है या जादा हो गई है तो इस सिच्वेशन में मैंने इसमें एक कप मिल्क पाउडर एक्स्ट्रा डाल दिया है मिल्क पाउडर एक्स्ट्रा डालने से अब मेरा वो जो मिश्रन है लड्डू का वो ठीक हो गया है और अब मैं गोल गोल लड्डू इसके बान लूँगी दोस्तों मैं खड़ी खड़ी बहुत थक गई थी इसलिए टेबल पर लाके ने लड्डू बना रही हूँ यह देखें लड्डू बनके रेड़ी हो गय है दोस्तों यह लड्डू बनके तयार हो गये और यह लड्डू बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही पीस के डाल दिये हैं और कठी चाशनी भी नहीं करी है तो यह बन गया आज मेरे मेथी के लड़ू और दोस्तों मैं भूट ठक गई हो बीच बीच में मुझे लेटना पड़ा पूरी बोडी में थोड़ा-थोड़ा पैन तो मुझे होता ही रहता है पूरे रहें पर बेक पैन कि कैसे मैं सुबह से लेकर राट तक कैसे सब मैनेज करते हूं डालीसिस वाले दिन तो एक दिन में लोगों की डिमांड पर बनाओंगी मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा है तो मैं कोशिश करूंगी कि मैं आपको डालीसिस का पूरा वीडियो तो आज के व्लॉग में बस